उसको जिस परकार से मेडिया ने उसको तबज्जु दी, चाहे वो प्रिंट हो, चाहे हो इलेक्टरोनिक मेडिया हो, एक प्रकार से उसको हर एक ने अपना काम बाना और उसमें कभी पूरण वीराम नहीं आने दिया उसको उसमें नहीं रंग रंग भरते गए उसमें लगातार उस विवस्ता को उस आंदोरन को उस भावना को प्रानवान बनाया है और इसके लिए मैं जब भी मोका मिलता है मैं मेडिया जगत का अभिनंदन करता हूं दिन्यव करते हैं तो कहने का मन करता है कि दो चीजे मुझे लगती है कि एक कि आर्टिफिशन इंट्रिजेंस के कारण है और उसमें भी कि डीप फ्रेक के कारण जो एक नया संकट आ रहा है भारत का बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है कि उसके पास कि वरिफिकेशन के लिए कि या अथेंटिफिय करने के लिए कोई उसके पास पैरलल व्यवस्ता नहीं है कि और बाइंड लार्च अजादिक की लड़ाई से लेकर के भारत में जिस भी चीज़े से मिडिया सब्द जुड़ता है उसकी एक इज्जत है जैसे कोई भी वेक्ति हो गेरुए कपड़े हैं तो हमारी हाँ एक स्वाब है वो इसके विरासत में इज्जत मिल जाती है उसको वैसा मिडिया को भी है एक विरासत का लाब उसको मिलता है और उसके कान डिप फेक हो तो भी भरोसा कर लेता है है यार ऐसे थोड़ा आया हो गया कुट तो हो गया और यह बहुत बड़े संकट की तरफ जाएगा सभाज हो और शायद असंतोष की आग भी बहुत तेजी से फैला सबता है समाज जी क्शिल काम होता ही , बहुत मुश्किल काम होता है कि मालीजर कहीं कोई यह गलत चीज नियंक्त है पै·दा कर दी अगर सरकार को वहां पहुंचना है तो डिस्टन्स भी तो मेटर करता है अब आपको तो डिस्टन्स समय मेटर ही नहीं करता है पुरंत पहुंच जाता है अगर लोगों को एजुकेट कर सकते हम हमारे कारेकमों के द्वारा कि आकिर है क्या कि आर्टिफिशनल इंटलिजेंस कैसे काम कर रहा है डीप एक क्या कर सकता है और कितना बड़ा संकट पैदा कर सकता है और उसमें जो चाहे वो बना सकते हैं जी मैंने भी एक वीडियो देखा जिसमें मैं गरबे गा रहा हूं और मैं खुद भी देख रहा है क्या बढ़िया किए अ जबकि मैं स्कूल है לזत कभी मौका नहीं मिला मुझे बाइप स्कूल में बहुत अच्छा खहलता था घरवे हुआ बहुत अच्छा खहलता था लेकिन बात में कभी मोगा नहीं मिला लेकिन अभी ज Corinth has a आजीब नहीं हर वीडियो ऑप् dessa कि ताकत है最 path झाल झाल